आप जाएको देख सकते हैं उसमें हमने सुरू में लाइट का डिफिनेशन, लाइट का नेचर, लुमिनस, नन लुमिनस, नन सिर्फ लुमिनस, फिर अट नैचुराल आटिफिसियल लाइट सोर्सेज, हेट्रोजीनियस मेडियम, होमोजेनियस मेडियम, एबलिटी टू पास दर लाइट के बेस पर ट्रांस्पेरेंट, ट्रांस्फिरूसेंट, टॉपिक, मेडियम को कासिफाई किया था, फिर ये लाइट रे क्या होता है, बीम क्या होता है, कनवर्जेंट बीम अफ लाइट, टैवर्जेंट बीम अफ लाइट देखा था, फिर सो ना था कि उम्बरा रीजन क्या होता है डार्कर पार्ट होता है शैडो का और पर नम्बरा रीजन क्या होता है पार्सी और डार्क यानि कि कम डार्कर पार्ट होता है शैडो का और ये डार्कर पार्ट होता है यानि कि सब ज़्यादा जो डार्क पार्ट होता है किशी भी यह चीज़ देखा था फिर solar eclipse और solar eclipse के बारे में light का speed को देखा था कि कैसे modern age में light का speed measure किया गा फिर sun से earth के बीच में कितना distance कैसे हम लोग measure करते हैं d is equal to v into t करके हम दो किया था कि 15 क्रोड किलोमेटर के दूई है sun और earth के बीच में कैसे निकलता यह भी बताया था यह भी बताया था कि जो moon जो है वो 28 दिन में earth का एक revolution करती है और अब इस आगे क्या देखना है तो यह last है हमारा theory के लिए उसके बाद exercise में हम लोग आएंगे तो theory में यह last है हमारा class और इसमें light के लिए तो हमने application of light देखेंगे उसके बाद हम लोग reflection of light देखेंगे जो कि सबसे important है reflection of light तो reflection of light में हमें सारा चीज़ पॉठना incident ray, reflected ray फिलाज of reflection, angle of deviation, glance angle of incidence, glance angle of reflection फिर हमें numerical यानि examples भी देखना है और उसके बाद फिर हम सीरे exercise में jump करेंगे साथ एकली class में नहीं तो इसी class से भी हो सकता है हम उसे start कर देखें, short answer type question जो भी हो so अगर अभी तक बागे चीज़ों को check out नहीं किया, class 6 के measurement and motion करा दिये गया है, 4 second chapter भी करा दिये गया है, questions सहीं थे, exercise में सारे solution करा दिये जा चुके है आप उसको जाके check out कर सकते हो, और work power and energy के भी question answer करा दिये जा चुके है, theory सहीं थे, theory mechanism of machine हो गया, आप उसको भी जाके theory plus question answer को जाके देख सकते हो, कहीं भी problem है और धी-धीरे करते करते हम लोग पहुंच जाएंगे, सारा complete करेंगे, तो application of light, क्या है application light का, आप खुझ से भी देख सकते हो light, सबसे बहुत तो आप इस study करते हो, आप लिए सबसे क्या है light study, जो हमारा artificial bulb है, जो भी आपके पास light bulb है, आप तो light bulb आ गया, street light है, फिरे, आप को कही तरह कि आप जिस देखो, अब कुछ technical चीज है, जैसे wireless mouse, वैसे मेरे पास wireless noise नहीं है, मेरे पास तो wire bulb mouse है, लेकिन अब wireless mouse काफी लोग पर यह हो रहा है, तो वहाँ पर भी light का use है, बारकोड रिडर, जब कभी आप मॉल में जाते हो, तो किसी भी समान का कितना दाम है, वह बारकोड रिडर सहीं देखके वहाँ पर क्लिक हो जाता है, तो solar energy में CD-DVD जो होते हैं, उसमें भी light का use है, medical diagnosis में जैसे endoscope, आप उसको देख सकते हो, और भी कई चीजों में आप light का use देख सकते हो, जैसे जो sunlight होता है, उसमें तो vitamin D भी होता है, तो आप यहाँ से भी so, जैसे scanner, printer, binoculars, xerox, यह सब में आपको light का application लिए बर्ब देखो, पहले बता भी राता लिए जा treatment free endoscope, यह जो endoscope लाकर देखते हैं, जो अंदर के organs में क्या है क्या नहीं, यह endoscope जो भी, आप मैंसे जो लोग बैव लेंगे, इसको ज़रूर इसके बारे में पहुंचना हो उनको, diagnosing internal organs को ही endoscopic काते हैं, तो यह तो कुछ application हो गया, अब जो भी बताया था कि homogeneous opaque medium, तो opaque, तो हम जानते हैं कि जहां से light, एक medium, उस medium से पास निका सुछता कि इसमें opaque medium से, लेकिन homogeneous हो चाहिए, तो homogeneous का मतलब कि एक ही तरह के particles है, उस substance में, जो medium है, एक ही तरह के particles है, तो इसका एक example, ूड हो गया, metal हो गया, opaque भी है और homogeneous भी है, फिर heterogeneous transparent, transparent जिसमें light पास कर जा पुरी तरह, लेकिन heterogeneous medium का रहा है, तो air हो गया, air हो गया, sea water हो गया, क्योंकि heterogeneous इसलिए है, क्योंकि air में dust भी है, CO2, carbon monoxide, सभी तरह के gases हैं, तो यह homogeneous है, heterogeneous है, क्योंकि heterogeneous में different types of particles हो इस तरह से मैंने इन दोनों को बता दिया, फिर आप वैसे ही homogeneous transparent medium का example पूछ रहा है, और फिर heterogeneous translucent medium का, तो homogeneous transparent medium में pure water, petroleum vapors आ जाएगा, pure water homogeneous तो है ही, और transparent में transparent भी है, फिर heterogeneous में translucent medium पूछ रहा है, heterogeneous में partially impure water, या फिर fog हो गया, जैसे जो पानी थोड़ा सा गंदा होता हो, heterogeneous होता है, क्योंकि इसमें mud भी हो गया, sand particles भी होता है, और light उसमें बहुत कम pass होता है, partially pass कता है, तो translucent भी हो गया, तिसलिए partially impure water, फिर आप कुछ और तरह के भी example सोच सकते हो, heterogeneous translucent medium, यह कुछ-कुछ examples है, जो previous class के knowledge से हम लोग ने पूरा की है, फिर how many lumens में कीतना candle power, थमको प 5-6 करेंगे तो by 3, यानि की 30.68 candle power में 3 lumens होंगे, वैसे candle power किसका unit था, luminous, luminous का na, luminosity, luminosity का, क्या था, unit सा, candle power, और lux किसका, lux किसका था, unit, intensity का, intensity of light, intensity of light, यह light लिखना ज़रूरी है, intensity of light, और यह हो गया, luminosity of light, ठीक है, अब होजिनियस तो, homogenous medium, heterogeneous medium, अगर optical medium के respect में देखें, तो, और कुछ नहीं, homogenous medium, बगर की uniform composition throughout the, out होता है, तो, homogenous medium, जिसमें pure glass, pure water, और glass होता है, यह होता है, जैसे air हो गया, pure water हो गया, यह हमारा सबसे important topic, इस पूरे lecture का, reflection of light, तब bouncing, तो reflection क्या है, तब bouncing, एक होता है, reflection, जो अभी नहीं पढ़ना है, reflection होता है, reflection of light, reflection of light क्या होता है, bending of light होता है, लेकिन reflection क्या होता है, bouncing back of light, from a smooth polished surface मेने, light is incident on, it is called reflection of light, और reflection क्या होता है, refraction, यह bending of light होता है, यानि light का मुड़ना जब वो एक medium से दूसरी medium पास करता है यह भी नहीं पढ़ना है लेकिन थो अचा जान जाओ building of light when it passes from one medium to another या फिर dancer से lower या lower से dancer medium में पास करता है दूसरी बाद इस chapter में आप लोग के class 6 के level में mirror और convex mirror नहीं पढ़ना है ठीक है कि और plane mirror के बारे में जाना है कि plane mirror क्या होता है वो कैसा image form करता है ओके तो यह आपका limitation है इस class करिए ठीक है start करते हैं तो mirror तो mirror क्या होता smooth poly surface वैसे बहुत बार silver उसको smooth किया जाता है उसको glass के एक part को उसको silver या फिर किसी और उसका एक परत चढ़ा जाता है तो silver वो mirror की तरह काम करता है तो smooth poly surface which can turn back the light ray into the same medium is called mirror incident ray क्या होता light ray which is incident और mirror is called incident ray रे आपको पता है न कि light के जो direction travel करती है जो light energy जो travel करती है उसको हम light ray करते है जिस तरफ light ray जिस तरफ light energy travel कर रही है उस direction को हम लोग करते हैं कि इस तरफ light ray travel कर रही है reflected ray light ray which bounces off the mirror surface is called reflected ray point of incidence तो point of incidence क्या हो सकता है ऐसे बिना देखे बताऊ कि जिस point पे incident ray आके mirror से टकराती हो उससे क्या कहेंगे point of incidence नॉर्मल क्या है तो mirror के perpendicular जो line हो न परपेंडिकुलर इसी को कहेंगे क्या कहेंगे ये normal है ठीक है normal ये normal है mirror के perpendicular जो line है न ये perpendicular ये line इसी को normal कहेंगे angle of incidence तो आप देखो समय आगे angle of incidence of incidence of angle of incidence को बताने का तो देखो मानलों ये a b है a b क्या हमारा incident रहे है देखो तो a a b ये दो point है तो यहां से यहां ray गई देखो इसको direction भी दिया हूँ ऐसे incident रहे तो a b क्या हो गया incident रहे b c क्या हो गया reflected रहे यहां ray लिखना ज़रूरी है reflected रहे reflected रहे और ये normal देखो यह चोटा चोटा बिंदू करके दिया है यह हमारा mirror है यह क्या है mirror है यह mirror यह smooth polished surface और में लिख सकते हो smooth polished surface smooth polished surface ठीक है घ्या है तो अब देखो तो ये a b क्या हो गया incident रहे हो गया b c क्या हो गया ये क्योंकि यह किसी एंगल से थी अब हम तरह तरह के कंडिशन देखेंगे लेकिन अभी थोड़ा सा इंटर्ड़क्शन देख रहे हैं तो BC क्या reflected रहे है यह क्या है normal है और यह incident रहे और normal के बीच में कुछ angle बन रहा है पता है ने angle क्या होता है दो line segment या दो ray के बीच में जो भी आप एंगल बनता है समझ रहो यह angle यह angle आई है तो यह angle क्या कहेगा angle of incidence तो यहाँ पर आई क्या है angle of incidence angle of incidence और यानि कि incidence ray और normal के बीच में जो angle बनता है उसी को angle of incidence करता है यह मत देख ले ना कि incident ray और surface की बीच में यह क्या है हमारा surface है surface कोई mirror है या smooth surface है तो angle of incidence यह नहीं होता है कि incident ray और surface की बीच में यह नहीं होगा यह होगा incidence ray और normal के बीच में फिर से incidence ray और normal के बीच में जो angle बनता है उसी को angle of incidence करते है ना कि इंसिडेंट रे और सर्फेस के बीच में जो एंगल będę आ उसको इंसिडेंट रे करते हैं यह क्या है आ रहा है यह dure पूरे के बीच में एंगल है एक नॉरमल और दुसरा रिफ्लेक्टेट रहे ठीक है यह नहीं कि रिफ्लेक्टेटेटेटे रहे एक बीच में जो एंगल बन रहा है इसलिए मैं पुरा क्लियर कर दे रहा हूं अभी देखो पूरा इसमें बातचीथ होगा अच्छा ये तो किसी एंगल पर light रहा है इसलिए किसी एंगल पर चला गया अभी अभी रुख जाओ अभी रुख जाओ हम लोग लावद दो रिफ्लेक्शन तो देखते हैं टाइपस और रिफ्लेक्शन एक होता है रेगुलर रिफ्लेक्शन दूसरा होता ही रेगुलर रिफ्लेक्शन रेगुलर रिफ्लेक्शन कब टेक्वेस करेगा जब जो light ray जो है जो incident रहा और किसी smooth poly surface भी है किसी mirror पर incident करेगा तो वहाँ रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा जब किसी parallel beam of light beam क्या होता है लाइट? beam of light group of light ray को ही beam of light करते है हम पिछले ग्लास में भी लेख चुके है यह सारे terminology भी पढ़ चुके है तो parallel beam of light incident on smooth surface reflected back as parallel beam this occurs on mirror smooth polysty surface ठीक है? लेकि रेगुलर surface कब होगा? जब parallel beam of light तो आएगा लेकिन reflection के बाद तो parallel beam नहीं रह जाता है parallel beam of light incident on rough surface are not reflected back as parallel beam तो जब भी ऐसा यह situation take place करेगा तो आप देखो कि बहुत चमकदार कोई चीज है ठीक है? आपको जब इस तरह का regular reflection होता है देखरो सारे parallel incident रहा है और जब रिफ्लेक्शन हुआ है इस surface से, smooth surface से तो सभी parallel ही सारे array of light parallel ही ही reflect कर गए लेकिन यहाँ सारे parallel तो आयत है लेकिन उसके बाद यह कोई normal कोई 90 degree बना के चला गया, कोई कूछ angle बना दिया कोई कूछ देख रहे हो इसको यह regular कहेंगे और ऐसा खास का rough surfaces में होता है अधिकतर जो reflection होते हैं वो इसी तरह के होते हैं क्योंकि इतना चिकना सर्फिस इस तरह का smooth surface बहुत कम ही होता है ना समझ रहे बात को तो लाज of reflection आप लाज के कुछ नहीं है लाज मतलब होता है कि जो सब जगर लागू हो पूरे वर्ल्ड में लागू है इरिस्प्रेक्टिव कि आप अमेरिका में बैठो है इंडिया में या आज आप बैठो हो या कल बैठो गए ठीक है एक तो पांच साल पहले था या पांच साल बात हो लेकिन उन नियम है लाज है वो ब्रेक जल्दी नहीं होता है उनिवर्सल है तरह का इसलिए उसको लाज बोलते हैं कि एक कानून की तरह लाज ओफ रिफ्लेक्शन देखो भारी भर कम थोड़ लगता है लाज ओफ रिफ्लेक्शन फिर से रिफ्लेक्शन है रिफ्लेक्शन अलग चीज है ठीक है रिफ् तो यह कोई मानलो स्मूद पॉली सर्फेस से मिरर है कहना तो जुली हैंना कि रफ सर्फेस तो फिर तो फिर से रेगुलर रिफ्लेक्षन हो जागा जो कि मुझे नहीं चाहिए तो अभी जो सवाल बनेंगे वो सारे में रेगुलर रिफ्लेक्षन होगा तो आप देखलो इंसिडेंट रहे है और यह नॉर्मल है यह तीनों सेम प्लेन में लाई करता है ऐसा नहीं प्लेन करने का क्या मतलब है जैसे आप अभी टेवल पर प्लेन है तो इसी प्लेन पर इंसिडेंट रहे है और बूद सेम प्लेन पर इंसिडेंट रहे है यह यह नौर्मल और इंसिडेंट रहे है यह वन दी में है यह एक ही plane में है यह 2D में नहीं है ठीक है और पहला लोग ही कहता है और सब सेम Pangal voll at the point of incidence यही point क्या है point of incidence है, यह point क्या है, point है जहसे मालो a b है और यह c है तो b क्या है ? Point of incidence है पहरा लोग यह कहता है दूसरा लोग angle of incidence is equal to angle of friction, let us understand this law better फिर दूसरा लोग क्या कहता है कि angle i जो है यह r के बराबर होता है कब जब आपको पता है कि smooth surface तो होना ही चाहिए, ठीक है regular reflection किसम है, क्या होता है कि angle i is equal to angle r होता है, मानलो i कितना है, angle i मानलो 40 degree आया था, 40 degree पर आपने light को भेजा, normal से, और i कहां से measure होगा, normal से, तो angle r भी है जो reflection होगा, वो भी 40 degree होगा, बिने calculate कि आप बता सकते हो, और बाग angle i is equal to angle r होता है, यह wooden block लिया है, point of incidence लिया, फिर mirror strip, paper sheet और यह सब कुछ लिया है इसने, और यह साथ प्रूफ करने जी कोशिच कर रहा है कि angle i is equal to angle r होता है, यह जो कर प्रोटेक्टर से इसने draw किया, ठीक है तो आप घर पर भी कर सकते हो, इस तरह से जब आप एक छोटा सा laser या light जो भी हो, छोटा सा beam of light अग भेज हो लिया, और यह तरह का drawing बनाओगे, फिर बाहर में protector से measure करोगे, तो आप पर चला कि यह कुछ ही इस तरह का बन रहा है, और यहाँ पर जीतना angle इससे बन रहा है, उतना ही angle यह है, तो angle i is equal to angle r, जो को यहां लिखा हो है, activity to demonstrate second law of reflection, तो पहला law of reflection क्या था, कि angle of reflection, जो incident रहे है, reflected रहे है, और normal, all line the same plan at the point of incidence, second law of reflection क्या है, कि angle of reflection, angle of incidence is equal to angle of reflection, और of course, यह जो जितने यह जो law है, ओ mirror या किसी smooth quality surface के लिए ही लागू होंगे, so, अब आगे बढ़ते हैं, कुछ question करते हैं, अब लेकिन सबसे पर है nature of image found by a plane mirror, तो image is found by a plane mirror, plane mirror क्या जो आप घर को जो आईना रखे हो, plane mirror ही है, ठीक है, वैसे आप मुझे बताना कि bike में जो आईना होता है न, जो rear glass होता है, जिस पर लिखा होता है कि object in mirror are closer than they appear, उसमें क्या होता है, क्या ओभी plane mirror है, जो आपके bike है, जो आपके पीता जी का bike है, जो भी रहता है न, इस तरह का निकला हुआ, यहाँ पर engine है, तो इसमें कौन से तरह का mirror का इसमाल होता है, हम बता सकते हो, comment section में लिखना, क्या इसमें में plane mirror है, of course plane mirror तो answer नहीं है, आप जो बताना और अगर वो mirror है, भी मानलो कोई mirror है, तो उसी mirror का क्यों यह जुगा, यह भी लिखना थोड़ा, वैसे मैं बताऊंगा बाद में, ठीक है, तो nature of image formed by a plane mirror, तो the image formed by a plane mirror has certain unique property as given in floor chart below, nature of an image formed by a plane mirror, plane mirror में जब भी image formed होता है, और literally inverted होता है, आप देखोगे, कि आपका जो दाहिना हाथ है न, मानलो आपके दाहिने हाथ में, बूक है, और आप plane mirror के सामने खड़े हो, तो जब आपका, आप देखोगे आईना में, यह से आपके दाहिने हाथ में, यह आपका दाहिना हाथ है, आपके दाहिने हाथ में, बूक है, लेकिन जब image form होगा न, plane mirror में, तो आपका द आए हाथ में भूक है ठीक है इसी को बहुत है लेटरली इंवर्टेड यानि कि लेटरली इंवर्टेड शोरी स्पिरिंग थोड़ा गलती है लेटरली वैसे मेरा लाइटिंग दीखी भी नहीं रहा होगा लेटरली इंवर्टेड तो लेटरली इंवर्टेड में क्या आता है कि दाहिना बायाक बन जाता है और बाया दाहिना बन जाता है इमेज आपका फॉर्म होगा यानि कि समझ में आ रहा है लेटरली इंवर्टेड मतलब यहां देखो लिखा गुआ है If we see ourselves in mirror आपका इमेज है न वह भी एक मीटर पर बनेगा अंदर यानि अंदर मतलब वर्टुवल इमेज बनेगा वर्टुवल ठीक है वर्टुवल बनेगा इरेक्ट बनेगा इरेक्ट मतलब क्या होता है सीधा ऐसान है कि जब यह आप प्लेन में देखते हैं तो आपका सर पैर की जगा और पैर सर की जगा फिर तो दिकत हो जाता है न इरेक्ट का मतलब भी होता है सीधा ठीक है? तो प्लेन मिरेन में इरेक्ट इमेज बनता है और वर्चुवर बनता है और सेम साइज रहता है सेम साइज रहता है ऐसा नहीं कि आप साइज जी उसे चोटा या उसे बड़ा image बनेगा plane mirror में ऐसा नहीं होगा virtual रहता है, erect कर रहता है same size रहता है or literally inverted रहता है, literally inverted मतलब बाया दाया की और चल जाएगा और दाया बाया की और आ जाएगा ठीक है, यह चीज़ लिखा हुआ है literally inverted distance और image is virtual virtual और real में क्या आता है एक होता है real image और एक होता है virtual image अब देखो बताता हूँ, real क्या होता है कि एक ऐसा image जिसे आप किसी परदे पर प्राप्त कर सकते हैं ठीक है, जिसे किसी परदे पर प्राप्त कर सकते हैं जिसे projector हो गया, तो projector को आप जब भी किसी परदे पर दिखाते हैं तो वहाँ image form होता है लेकिन virtual को आप किसी परदे पर पर आप नहीं कर सकते हो यहाँ पर लिखा गाते है image seen in the mirror can't be formed on a screen placed in the mirror यही मतलब होता है virtual का कि virtual image वो image होता है कि it can't be formed on a screen placed in the place of mirror और किसी screen पर form नहीं कर सकता है वो जो image है अगर mirror के जगए कोई screen लिलो गए तो वहाँ कोई image form नहीं होगा वही होता है virtual image यानि virtual मतलब अभासी परतीत हो रहा है और real मतलब हाँ यह है असरी इस तरह का real तो real जो होता है न वो screen पर उसका image form हो सकता है screen पर image form हो सकता है इसे concave mirror के case में real image बनता है यह एक example बता रहा है ठीक है ओके वैसे आप यह भी याद कर सकते हो कि real image convergent के case में है अगे problem भी एक convergent beam के case में real image बनता है और divergent beam के case में virtual image बनता है convergent beam क्या होता है जब सारे जो ray है न light ray वो किसी एक point पर मिलते है तो ऐसा हम क्या करते है कि वो जो beam of light है वो convergent beam of light है लेकिन divergent beam of light क्या होता है कि जब एक ही point से कई सारे light of ray निकलते है ठीक है अलग अलग direction में तो हम करते हैं कि यह जो group of light ray है यानि यह जो beam of light है जो parallel नहीं है यह जो beam of light है ना इस तो यह को बोलते हैं divergent beam of light जिस हैंने बता है कि अब इसले क्लास में तो divergent beam of light के case में virtual image और convergent beam of light के case में real image बनते हैं ठीक है तो यह हो गया nature of image formed by a plane mirror याद रहेगा लेटरली inverted होता है same distance पर बनता है distance of an object from the mirror is equal to the distance of the image from the mirror ठीक है बता है फिर दूसरा image virtual और erect होता है तो I hope कि फिर application of plane mirror used as a looking glass saloons में kaleidoscope में ठीक है यह periscope में solar cooker में architect to show false dimension heploit Mary Davy invented the periscope heploit Mary Davy periscope और कुछ नहीं यह submarine में use होता है जो पानी में जो चलते है ना submarine पानी के अंदर जो military से use होता है military के तरह जिसमें submarine सुने होना ना submarine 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 एक मिनट अब submarine में क्या है कि अब आदमी हरसम में उस इंजन से या उससे बाहर तू नहीं लाइट का जो reflection हो इस mirror पर पड़ेगा और इस mirror पर पड़ेगा और इस mirror से reflection इस mirror पर पड़ेगा और यहां से अपने आखों से देख पाऊगे तो ऐसा इसको आप घर पर बना सकते हैं तो साथानी से और इस तरह से आप बीना बाहर जाए इसको देख सकते हैं तो काफी अच्छा लगता है पर इसको PC को करते हैं इस तरह से आप देख सकते हैं और इस तरह से प्रेस को प्लगा सकते हैं बना सकते हैं फिर यहां पर इंट्रेस्टिंग फैक्ट जो पहले ही मैं बता चुका हूं कि 3-10 प्रेट मिटा पॉर्शेगन होता है इसमें वैकूम में और सनलाइट को अर्थ पर पहुंचने के लिए लगभग आठ्विंट का समय लगता है लगभग अब एक प्रॉब्लम करेंगे एक दो तीन चार चार प्रॉब्लम करेंगे उसके बाद फीर हम कितना मिनट हो गया पछी सीन अट हो गया तो चार प्रॉब्लम करेंगे उसके बाद हम लोग दुसरे क्लास में एक्सरसाइज सुगू करेंगे और एक्सरसाइज में सबसे पहला क्या पढ़ना है क्या बनाना है कोशन में very short answer type question फिर short answer type question और उसके बाद क्या है concept application में 5 question है उनको बनाएंगे फिर हमाला chapter खत्म तो समझ में है plane mirror, loss of reflection अभी तो उस पर question बनाएंगे तो clear हो जाएगा ठीक है अब देखो यह question है और छोड़ा साचा question है when two mirror, एक mirror M1 है, एक mirror M2 है ठीक है और inclined at angle 60, inclined at angle 60 degree पर inclined है यह दोनों mirror के बीच में कितना angle बन रहा है 60 degree यह 60 degree है ठीक है अचा एक चीज़ और पता है कि triangle में तीन्यों angle कसम कितना होता है एक साच डिगरी होता है एक साच डिगरी होता है यह पढ़ना है जो भी हो किसी भी triangle में तीन्यों angle का सम हमेशा एक सोच डिगरी होगा सम पोल रहा हूं सम हमेशा एक सोच डिगरी होगा तो उसका यूज करेंगे यह तो when two mirrors are inclined angle 60 degree with each other find the glancing angles and the angle of deviation अच्छा glancing angle of incidence यहा períक है ? लेकिन हम यह मांंके चल यह है की glancing angle of incidence पूच रहा है , ठीक है ? वैसे यहाँ पर 45 डिगरी पर यहाँ पर यह इकॉल तो 150 डिगरी लिख दिया है आ इसे इकॉल तो कितना लिख ना है 150 डिगरी क्यां सटाइ है लगता है तुम है 150 डिगरी ऐ लेखना ش़ह़ यह क्या कई से भी नहीं होगा अच्या कोषछन आगे पड़ते हैं इच अदर फान ग्लैंसिंग यांगल एपडियेशन क्या पूछ रहा है ग्लैंसिंग पुछ रहा है और यांगल देवियेशन दो चीज पुछ रहा है at both the mirror, दोनों mirror पे, यहनि चार अंसर होंगे न, at both the mirrors, if the angle of incidence of a light ray is 45 degree, ठीक है, angle of incidence, अब guys जेखो, यह I is equal to 45 degree होगा, समझ मैं रहा है, क्योंगी angle of incidence क्या होता है, कि incident ray और normal के बीछ न, तो M1 mirror के लिए यह N1 हो गया, यह normal हो गया, N1, और M2 mirror के लिए कौन normal हो गया, यह, यह, द यह N2 normal, यानि कि यह normal हो गया, normal क्या होता है, तो surface के perpendicular, जो line draw करते हैं, perpendicular क्या होता है, 90 degree बनाते हैं, जैसे यह surface है, इसके perpendicular, perpendicular इसको करते हैं, 90 degree बनाते हैं, उसको normal करते हैं, ठीक है, तो यह angle of incidence, 40 degree दिया होगा, देखो, मैं कहीं से अपने से नहीं लिखा हूँ, कि first mirror पे angle of incidence कितना है, 50 degree दिया है, तो आपको पता है, logist reflection से कि अगर smooth surface पे आज़ा कोई light incident करते हैं, तो जीतना angle of incidence होता है, उतना ही angle of reflection भी होता है, और angle of reflection क्या होता है, तो reflected रहे, यह reflected रहे हैं, किसके लिए, mirror one के लिखेट है, light रहे यहां से आई, और यह reflect कर गई, तो angle of reflection क्या होता रहे हैं, और normal के बीच में जो angle होता है, उसी को reflected रहे करता है, तो अगर angle of incidence किसके लिए, mirror one के लिए कितना है, 45 degree है, तो angle of reflection भी कितना होता है, क्यों होगा, bracket में लिखना, कि law of reflection, नहीं लिखना, law of reflection क्योंगी, second law of reflection क्या होता है, कि angle of incidence is equal to angle of reflection होता है, जब surface is smooth हो, smooth polished हो, ठी तो यह 45 हो गया, तो गाइज, यह 45 हो गया, ध्यान देना, यह 45 हो गया, और यह पूरा 90 है, फोड़ा सा कचड़ा गया न, एक मिनिट ना कोशी सकता है, तो इस नोर्मल के बीच में, और यह सर्फेस के बीच में कितना एंगल है, पूरा कितना है ये तो निकल गा कितना 45 डिग्री हमारा आर तो ये पूरा 90 है तो 90 में से कितना खटा देंगे एक मिनट 90 में से कितना खटा देंगे 45 तो 45 ही आगा तो इसलिए ये अंगल भी कितना हो जागा 45 ये पूरा 90 है समझञे रहा हुं यह पूरा एंगल नभेट है यह पूरा एंगल नभेट है लेकिन यह मुझे 45 आ गया तो इसको निकालने के पीमें प्या करूँगा हाधिया यह दिया उटक Ayuba डर आप देखो यह पहले वाज़ नहीं तो 75 डीगरी है, ये 75 डीगरी कहा से आया, इसी से आया कि किसी भी ट्रैंगल में हमारा ट्रैंगल बन रहा है, यह पॉइंट क्या है, ये पॉइंट और यह point ट्रैंगल यह सुवस्ती हो जाते है इसलिए 75 हो जा रहा है समझ मैं रहा है 75 क्यों हो आया बस इतना याद रखना अभी अब देखो अब इस पर भी एक normal draw करेंगे mirror 2 पर भी एक normal draw करेंगे मुझे पता है अभी मैं glancing angle नहीं निकाला हूँ तो यह नॉर्मल है और यह हमारा क्या है surface है ठीक है अब अब थोड़ा सा मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा सा मैं गिजबिज न हो जा इसलिए थोड़ा सा अब देखो यह normal नभी डिग्री बनाती है अब यह तो खुद 75 हो गया यह ज़र भी तो 90 होगा न लेकिन यह खुद 75 है तो बाती 90 में से 75 अगर subtract कर दें तो कितने आएगा पंदरा डिग्री तो इसलिए यह पंदरा डिग्री हो जागा है देख रहे हो यह पंदरा डिग्री अब यह जो है यह reflected ray किसके लिए mirror 1 के लिए लेकिन mirror 2 के लिए क्या है यह incident ray है फिर से यह जो ray आ रही है न यह reflected ray है किसके लिए mirror 1 के लिए लेकिन यह ray क्या है mirror 2 के लिए क्या है incident ray है और incident ray और normal के पीछ में जो angle होता है उसी को तो angle of incidence करते है तो angle of incidence किसके लिए mirror 2 के लिए कितना है 15 degree है और आपको पता है कि smooth polysurface है यह mirror है तो loss of reflections के कारण angle of reflection किसके लिए mirror 2 के लिए कितना हो जागा ओगी 15 degree हो जागा क्यूंकि angle i is equal to angle r होता है loss of reflection से ठीक है अब आते हैं question पर glancing angle तो glancing angle क्या होता है glancing angle ध्यान दो guys देखो अगर यह angle of incidence है और यह angle of reflection है और यह smooth surface है ठीक है smooth polysurface है और यह normal है तो यह तो मुझे पता कि यह angle of incidence होता है और यह क्या होता है angle of reflection होता है लेकिन अगर मुझे पूछे कि glancing angle of incidence क्या होता है तो यह angle जो होता है यही glancing angle of incidence होता है GI लिग देता हूँ और यह क्या है glancing angle of reflection है यानि कि glancing angle of incidence क्या है तो incident ray और surface के बीच में यह surface है incident ray और surface के बीच में जो angle बनता है उसी को glancing angle of incidence करते है फिर से glancing angle of incidence किसे करते है incident ray और surface के बीच में जो angle होता है उसी को glancing angle of incidence करते है glancing angle of reflection क्या होता है तो reflected ray reflected ray और surface की बीच में जो angle बनता है उसी को क्या कहते हैं glancing angle of reflection कहते हैं जिसे मैंने यहां GR से लिखा है ठीक है तो glancing angle of incidence अगर मुझे निकालना है किसके case में mirror 1 के case में guys तो angle आई तो कितना है 45 डिगरी है तो यह यह कितना होगा यही तो glancing angle of incidence होगा क्यों क्योंकि incident ray surface की यही तो surface है हमारा mirror जो है surface है तो कितना angle होगा तो 90 minus 45 क्योंकि यह नॉर्मल है न यह तो पूरा 90 है लेकि यह खुद 45 है तो 90 minus 45 डिगरी होजागा तो glancing angle of incidence कितना होगा 45 डिगरी होगा किसके लिए mirror 1 के लिए mirror 2 के लिए यह 250 प्लेर-ग्ले जीदेंस किट्ना होगा? टो गैस देखो, यह तो इंगल अवश्चिदेंस हो गया, किसके लिए? टो ग्लैसिंग अगल निकालने के लिए मैं क्या करूंगा? यह निकालना है मुझे, तो 90-15 कर दूँगा ठीक है तो 90-15 करूँगा तो 75 ही आगा वैसे भी परिसे पता है कि 75 ही है तो यह हो गया glancing angle incidence किसके लिए mirror 2 के लिए 75 डिगरी तो देखरो glancing angle at m1 75 डिगरी और glancing angle at m2 75 डिगरी अब angle of deviation क्या होता है देखो angle of deviation का concept समझो मानलो यह कोई incident रहे है ठीक है और यह कोई mirror है या कोई smooth polished surface है तो अगार यह mirror नहोता तो यह जो incident रहे है यह कैसे जाती बिलकुँ सीथे चल जाती बोलो यह बिलकुँ सीथे चल जाती लेकिन इस mirror कर चलते यह reflect हो गया और यह इस दिशा में चला गया तो एंगिलर डिवियिशन न यह एक रजा लेकिन इस मिलर के चलते यह ऐसी जा रहा था तो जाने कितने से एक रहा है इसी को मुझे निकालना है अच्छा यह i है तो यह भी i होगा क्यों क्योंकि वर्टिकल या पोजी टैंगल जो कि आवा भी नहीं पढ़े होगा साथ यह पढ़े दियोगे तो बढ़िया है यह i है अब यह पूरा 90 degree क्योंकि यह normal है न तो यह 90 degree है तो यह i है तो 90 minus i हो जागा यह खाली यह मैं बोलवाँ यह चीज यह 90 minus i हो जागा अच्छा यह r है और यह पूरा 90 degree है यह पूरा क्या 90 degree है तो यह कितना हो जागा 90 minus r हो जागा तो यह पूरा का पूरा कितना हो जागा 90 minus i पलस 90 minus r हो जागा बोलो गाइस यह पूरा एंगल कितना हो जागा 90 minus i तो यह खुद था यहाँ पर और फिर 90-R नहीं समझ मैं रहा है देखो 90-I तो यह हो गया क्योंकि यह खुद आई है थोड़ा से बड़ा लाता पिक्चर नहीं तो मज़़ा आ जाता है देखो यह आई है तो यह भी आई है लेकिन यह पूरा 90-Degrees है तो यह कितना बचाएगा 90-I ठीक है और यह र है तो यह कितना बचाएगा 90-R तो मुझे यह पूरा एंगल चाहिए था यह पूरा एंगल ठीक है क्योंकि इतना ही एंगल से डेफिएट किया है तो कितना हो जाएगा 90 plus 90 180 और minus I plus R लेकिन angle of loss of reflection सी क्या है i is equal to our होता है पता है न? i minus iesis पलस r के जगा vi liג सकते हैं क्योंकि angle of reflection जो law reflection करता है angle of incidence is equal to angle of reflection होता है तो r के जगा अनले angle of reflection जगा angle of incidence ले लिया 180 minus 2i तो यह होता है angle of deviation तो इसको वी बार फिर से copy पर करना angle of deviation नहीं समझ मैं चाहतो फिर से मिदेखेंगे तो एंगल ऐसे के लिए लिए तो 180-2i से लिए लिए तो आई क्या है आई क्या है आई 1 ऐैंगल of incident at mirror 2 तो angle of incident at mirror 2 तो पंदर डिगरी है तो पंदर गूने 2 को तो पंदर दो नी 30 हो जाएगा फिर 180-30 कितना हो जाएगा 1500 डिगरी हो जाएगा आरे वह समझे मैं तो इस तरह से glancing angle of incidence है दोनों के केसम है और angle of deviation दोनों mirror के केसम में हमने देख लिया और angle of deviation समझे ना कि जाना चाही था देखो एस है लेकिन वह ऐसा चला गया तो दोनों के वीच में जो angle बनेगा न यह angle यही angle of deviation है इसी को calculate करना ठीक है लॉट दर रिक्शन लगा के और नॉर्मल हमें संद यह और कुछ नहीं बलके 25 डिगरी इसी को दे दिया है क्यों क्योंकि light लोग पेरमेर के बीच हो 25 डिगरी है याने कि glancing angle of incidence दिया है लेकिन हमें तो निकालना है angle of reflection तो आप देखो यह तो पूरा 90 डिगरी होता है तो ठीक है यह 90 डिगरी होता है लेकिन यह खुद 25 है यह 25 तो यह कितना होगा 90 माइनस बोलो 25 तो कितना होगा 90 माइनस पचीस तो 95 पचीस आपको आठ में सो दूगा 65 हो जाएगा ठीक है 65 यानि कि यह हमारा i is equal to कितना हो जागा 55 डिगरी हो जागा क्यों क्योंकि यह incident रहे और यह normal है फिर से देखो यह कुछ ऐसा है यह 25 डिगरी द नौर्णल क्या होता है 90 डिगरी होता है दुने स्पर फिन wilderness होता है तो दुने से 65 मेंटीस घटाएंल के यह तो यह तो एंगल भी इस्डेक्टेश क्यों होता है incident law, normal के वीच में जितना angle बनता है, उसी को angle of incidence करते हैं, ठीक है, तो ये 65 degree है, तो ये भी तो 65 degree होगा, क्यों? क्योंकि angle of incidence is equal to angle of reflection होता है, ये second law of reflection से पॉढ़े हो ना, तो इसी लिए, इसका angle of reflection भी क्या हो जगा 65 degree हो जगा है, ये नहीं कि option में नौर्मल के साथ दिया हुआ है, समझ है है, और एंगल उप इसिडियन्स है, हमेसा इसिडियन्स और नौर्मल की बीच में होता है, तो इसलिए, आइस उकल्टू 90 मामस्व चीज के पैंसर ठाल गया, और एंगल रभी यएंगल आइस उकल्टू अगलल होता है, 2 आड पैंसर उसको देखोगे तो कैसा देखेगा तो जो left है और right हो जाएगा ठीक है As the image formed by a plane mirror is laterally inverted the image of the later reflection has shown so literally inverted होगा तो जो left है और right हो जाएगा समझ जो Laterally क्या होगा inverted होगा तो left right हो जाएगा ठीक है जिसे ऐसे ओ है तो ओ को उपर नीचे कैसे भी करो ओ ही रहेगा देख रहे हो I में भी कोई changing नहीं है T में changing है C में भी कोई changing नहीं है E में भी कोई changing E में changing है outreach आप ऐसे later case लिश्ग ना सकते हो जिसको कि अगर पर देखेंगे उसका image यह same का same रहता, तो ऐसे image बना सकते हो, लेकिन R देखो, R laterally inverted चला गया, ठीक है, F को देखो, L को देखो, ऐसा इसले भी है ना, कि देखो, जो नस्दीक होता है, जो mirror की नस्दीक होता है, जो भी object, plane mirror की नस्दीक होता है, उसका plane mirror से उतना ही नस्दीक image भी बनता है, तो यह जो L है, L का जो नीचे का part है, यह तो सबसे पहले आता है ना, तो इसलिए इसका image सबसे पहले बनेगा, और तो यह जो उपर का जो पार्ट इसका बाद मेश बनेगा देख रहो बताय था ना कि जितना डिस्टेंस पे आप्जेक्ट है पे इसके बनेगा एक वर्टूल इमेज बनेगा थीक है वर्टूल और इडियक्ट इमेज । तो इस तरह से इसे नोर्मल के बिच में क्या होता है जो एगल बंटाँ सी को एंगल प्रिस टीश लेकिन यह पूरा क्या है guys, 30 degree plus x तो 90 है, क्यों? क्योंकि इस तरफ तो पूरा 90 है, यह पूरा क्या है, 90 है, तो 30 degree plus x 90 है, तो x is equal to 60 degree हो जागा, अच्छा, एक case में, मालो, जो normal है, वह incident हो रहे हो गया, मालो, ठीक है, incident है, इंसिडेंट है बिलकू minimum degree प्यारा, तो refractive कैसा होगा, तो अधिक होगा, क्यों? क्योंकि जो angle of vicinity क्या है, 0 degree है, क्यों? क्योंकि जो normal है, वही अगर incident ब़न जाए, तो angle of vicinity क्या होगा, 0, तो इसका मतला angle of downsideible क्या हो जागा, 0, क्योंकि angle of vicinity coefficient होजआए, तो यह special case है, सब्सक्राइब कि अगर जो एंगल वही नॉर्मल बन जाए कि अभी तक कि हम यहीं देख रहे हैं कि किसी एंगल पर वहीं आए फिर्फरे के अगल पर कि अगर नवर भी आ जाए तो जीटनेंश से आई तो जैसे इसे आई थी और यह समूथ प्रीू सर्फसस या मिलर सर्फसस है जितर से यह राई थी उधर ही उधरी से टकर आकर लिए चल जाएगे तो बाद में एक्सरसाइज को ट्राइब करो फिर हम लोग एक्सरसाइज को देखेंगे तो स्थाइंट इस सो मुझ फर वाचिंग जो फिर डावटर कमेंस के सामें लिख सकते हो और चैनल अच्छा लगा तो बागी वीडियोस भी चेक आउट करो चैनल अच्छा लगा तो ल